नमस्कार, welcome to the vision 2.0। मैं हूं Deepak कुमार और आज आप सभी जानने वाले हैं literary source मीन्स साहित्यिक स्रोत के बारे में। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूंगा कि इससे संबंधित मेरे दो वीडियो ऑलरेडी आ चुके हैं जो नेट हिस्ट्री पेपर 2 से संबंधित है। पहले वीडियो में मैंने आपको नेट के सिलेबस को रिव्यू करवाया था, बताया था कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। और सेकेंड वीडियो मैंने आपको आर्कोलॉजिकल सोर्स के बारे में बताया था, क्योंकि आपका जो सिलेबस है उसका पहला यूनिट है वो नेगोशिएशन द सोर्स, सोर्स पर ही डिस्कशन करती है, इसलिए मैंने सोर्स से ही, स्रोत से ही शुरू किया हूं। तो सेकेंड वीडियो मैंने आपको बताया था आर्कोलॉजिकल सोर्स के बारे में, इसमें आपको literary source के बारे में बताऊंगा। और जो आने वाले वीडियो है उसमें आपको फॉरेन अकाउंट्स मीन्स विदेशी यात्रा वृत्तांत के बारे में बताऊंगा, क्योंकि सोर्स के तीन प्रकार होते हैं। पहला पुरातात्विक स्रोत मीन्स आर्कोलॉजिकल सोर्स, दूसरा literary source मीन्स साहित्यिक स्रोत एंड तीसरा फॉरेन अकाउंट्स मीन्स विदेशी यात्रा वृत्तांत। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं आज कुछ क्या आपके लिए नया है।
जैसा कि स्लाइड्स में आप देख रहे हैं लिखा है literary source मीन्स साहित्यिक स्रोत। तो आज आप पढ़ने वाले हैं literary source के बारे में। इसके पहले वीडियो में मैंने आपको आर्कोलॉजिकल सोर्स के बारे में, पुरातात्विक स्रोत के बारे में बताया था और इसमें आपको literary source के बारे में मैं बताऊंगा। तो चलिए चलते हैं और जानते हैं इसके परिभाषा के बारे में। तो जैसे कि यहाँ पर लिखा है all these source which are available in the written form are called literary source. मैं आसान शब्दों में आपको बता दूं कि literary source क्या है कि वे सारी स्रोतें, वे सारी पुस्तक जिसे पढ़कर आप इतिहास के बारे में जानते हैं और जो रिटन फॉर्म में उपलब्ध हो, रिटन फॉर्म में लिखित रूप में उपलब्ध हो, उसे हम literary source कहते हैं। जैसे आपको हो गया, आपको वेद हो गया, वैदिक लिटरेचर हो गया, अथर्ववेद हो गया, जितने भी त्रिपिटक हो गया, दिव्यावदान हो गया, जितने भी सब सारे चीज क्या है आपको पढ़कर इससे क्या होता है तो इतिहास के बारे में जानते हैं कि इकोनॉमिकल कंडीशन, सामाजिक condition, social condition, political condition, geographical condition के बारे में आप जानते हैं। तो इस, इसको हम इसीलिए literary source भी कहते हैं। अब हम चलते हैं और इसके प्रकार के बारे में जानते हैं। तो इसकी जो पहला प्रकार है रिलीजियस सोर्स हो गया, नॉन रिलीजियस सोर्स हो गया एंड फॉरेन अकाउंट्स हो गया। हिंदी में कहें तो आपको धार्मिक ग्रंथ हो गया, आपको गैर धार्मिक ग्रंथ हो गया और ये हो गया विदेशी यात्रा वृत्तांत हो गया। अब ये तीनों प्रकार हैं इसके, किसके literary source के प्रकार हैं। आसान शब्दों में फिर से बताऊंगा कि literary source क्या है। तो वे सारी सोर्स, वे सारी किताब जिसे पढ़कर आप इतिहास के बारे में जानते हैं और वो क्या हो, रिटन फॉर्म में, रिटन फॉर्म में लिखित रूप में उपलब्ध हो, तो उसे हम literary source कहते हैं। इसके प्रकार religious, non religious and foreign accounts हो गया। अब हम चलते हैं और एक एक के बारे में, तीनों को एक एक करके बारे में हम जानेंगे। तो पहला हम जानेंगे रिलीजियस जो प्रकार है उसका टाइप्स है।
literary source को, उसके बारे में, रिलीजियस सोर्स के बारे में। तो यहाँ पर है रिलीजियस सोर्स क्या है, तो रिलीजियस सोर्स क्या है, basically which are related from any religious, ऐसे जो सोर्स, ऐसे सोर्स होगा literary source जो किसी न किसी धर्म से संबंध रखता हो, which are related from any religious, तो उसे हम क्या कहते हैं, उसको आपको रिलीजियस सोर्स के अंतर्गत उस टाइप्स के सारे बुक्स को, उस टाइप्स के सारे सोर्स को हम रखते हैं। जैसे वेद हो गया, वेद से क्या होता है, वेद से आपको हिंदू धर्म के बारे में जानकारी मिलता है। त्रिपिटक हो गया, त्रिपिटक से आपको बौद्ध धर्म के बारे में जानकारी मिलता है। तो ये जितने भी लिटरेचर है, साहित्य है, पुस्तक है, इससे आपको क्या जानकारी मिल रहा है, किसी न किसी धर्म के बारे में जानकारी मिल रही है। इससे हिंदू धर्म के बारे में जानकारी मिल रही है, इससे बौद्ध धर्म के बारे में जानकारी मिल रही है। तो इसीलिए हम इसे इस टाइप्स के जितने भी किताब हैं, इस टाइप के जितने भी लिटरेचर है, टेक्स्ट है, वो सारे हम रिलीजियस सोर्स के अंतर्गत रखेंगे। तो ये तो पहला प्रकार का हुआ रिलीजियस सोर्स इसे कहते हैं। अब रिलीजियस सोर्स के भी तीन प्रकार हैं, पहला ब्राह्मण, दूसरा बौद्ध साहित्य एंड तीसरा जैन साहित्य। अब हम इन तीनों को एक एक करके जानेंगे। पहला हो गया आपको ब्राह्मण साहित्य, ए ब्राह्मण साहित्य। तो ब्राह्मण साहित्य क्या है, तो वैसे साहित्य जिससे आप ब्राह्मण धर्म मीन्स वैदिक एंड सनातन हिंदू धर्म के बारे में जानकारी मिलता हो। जैसे आपको वैदिक लिटरेचर, वैदिक लिटरेचर में आपको चारों वेद आ जाएंगे, आपको ऋग्वेद, सामवेद, यथर्ववेद, यजुर्वेद आ जाएंगे। फिर आरण्यक, आरण्यक होता है माने वन में लिखे गए जितने भी किताब है। पहले क्या होता था ना कि लोग पहले अपने तपस्या करने के लिए जंगल में जाया करते थे, जंगल चले जाते थे, वहां पर घोर तपस्या करते थे। तपस्या मीन्स वो स्ट्रगल करते थे, चीजों को जानने के प्रयास करते थे, भगवान की भक्ति करते थे। इसके बाद जो वो एक्सपीरियंस, जो अनुभव प्राप्त करते थे, उसके आधार पर जो किताब वन में रहकर लिखा जाता था उससे हम आरण्यक, उन सभी जो किताब है उससे आरण्यक कहते हैं। अब उपनिषद क्या है, तो उपनिषद उपजोड़ निषद, गुरु के समीप रहकर, गुरु से शिक्षा प्राप्त कर अपने अनुभव के आधार पर गुरु के समीप रहकर जो किताबें, जो टेक्स्ट लिखी जाती है उसे उपनिषद कहते हैं। और इसकी संख्या कितने है, तो इसकी संख्या 108 है, 108 है। अब चलते हैं नेक्स्ट और चलते हैं महाकाव्य। हमारे यहाँ महाकाव्य दो है, रामायण एंड महाभारत। ये भी क्या है, ब्राह्मण जो साहित्य के अंतर्गत आता है और ये भी आपको ब्राह्मण जो सनातन धर्म है इसके बारे में जानकारी देता है। तो इसकी संख्या दो है। इसके बाद पुराण है, हमारे यहाँ पुराण 18 है, इसे भी आपको इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। और जो यहाँ पर आपको नोट डाउन कीजिए कि जो सबसे पुराना, जो सबसे प्राचीन जो हमारे यहाँ पुराण है उसका नाम है मत्स्य पुराण। तो आप याद रखिएगा इसकी संख्या 18 है। और इसके बाद वेदांग हो गया। मैं आपको बता दूं कि जो वेदांग है, जो वेद है, उसके छह भाग हैं, उसके छह पार्ट्स हैं। There are six parts of Vedas which are called Vedang. तो ये जो वेदांग है छह है, इसी को इसका नाम क्या है, तो आपको शिक्षा हो गया, कल्प हो गया, व्याकरण हो गया, निरुक्त हो गया, छंद हो गया एंड ज्योतिषी हो गया। ये जो छह आपको क्या हो गया, ये आपको वेदांग हो गया। ये छह प्रकार है वेदांग का। वेदांग क्या है? तो बेसिकली वेदांग जो है वेद के छह पार्ट्स हैं, उसी को हम वेदांग के रूप में जानते हैं। इसकी संख्या कौन कौन है? तो शिक्षा हो गया, कल्प हो गया, व्याकरण हो गया, निरुक्त हो गया, छंद हो गया एंड ज्योतिषी हो गया। तो ये आपको वेदांग हो गया। तो इस स्लाइड्स में आपने क्या क्या जाना? तो इस स्लाइड्स में आपने जाना literary source के बारे में, उसके डेफिनेशंस के बारे में, उसके प्रकार के बारे में। उसके मैंने तीन प्रकार बताया आपको literary source के, religious, non religious and foreign accounts. अभी इसके बाद एक एक करके चर्चा किया था, जिसमें आपको literary source के बारे में पहले बताया, literary source क्या है, इसके प्रकार के बारे में बताया, जो तीन प्रकार इसके भी हैं, पहला ब्राह्मण और दूसरा बौद्ध एंड तीसरा जैन। फिर आपको ब्राह्मण साहित्य के बारे में यहाँ पर मैंने बताया कि किसके अंतर्गत के क्या क्या आएंगे। तो इसके अंतर्गत आपको वैदिक लिटरेचर सारे आ जाएंगे, आरण्यक आ जाएंगे, उपनिषद आएंगे, आ जाएंगे, महाकाव्य आ जाएंगे एंड पुराण आ जाएंगे एंड वेदांग आ जाएंगे। किसके? ब्राह्मण साहित्य के अंतर्गत। अब हम नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। जैसा कि यहाँ पर आप इस स्लाइड्स में देख रहे हैं, यहाँ पर आपको ये बनाया गया है ताकि आप आसानी से सिंपली इसको समझ सकें कि लिटरेचर जो था, literary source था, वो कितने प्रकार के था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इससे आप आसानी से समझ जाएंगे। ये आपको literary source हो गया। इसके अलावा इसके तीन प्रकार थे, religious source, non religious source and foreign accounts थे। इसके बाद जो रिलीजियस सोर्स के आपको तीन प्रकार मैंने बताया था, जो ब्राह्मण, बौद्ध और जैन। इसके बाद ये इसके अंतर्गत इस टाइप्स के जो लिटरेचर है वो आते हैं। इसके अलावा नॉन रिलीजियस के अंतर्गत ये सब लिटरेचर आ जाएंगे। इसके अलावा आपको फॉरेन अकाउंट्स के अंतर्गत ये सारे लिटरेचर आ जाएंगे। तो इस स्लाइड्स में आपने जाना, ये आपको डायग्राम जो बनाया गया था ये आपको सुविधा के लिए ताकि आसानी से समझ सकें आप, उसके लिए बनाया गया था। अब नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं और कुछ जानते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं उसी का हिंदी में लिखा गया है, जो हिंदी मीडियम से है उनके लिए ये सुविधा की काम होगा। तो चलिए चलते हैं और कुछ जानते हैं। जैसा कि स्लाइड्स पे आप देख रहे हैं, यहाँ पर आपको लिखा है बौद्ध लिटरेचर। आपको मैंने बताया था कि ब्राह्मण, बौद्ध एंड जैन, ये क्या है, रिलीजियस जो कैटेगरी थी उसकी तीन प्रकार मैंने आपको बताया था। धार्मिक साहित्य के तीन प्रकार थी, जो आपको पहला थी ब्राह्मण एंड दूसरा थी बौद्ध एंड तीसरा थी जैन। तो ब्राह्मण के बारे में मैंने आपको बता दिया, रामायण, महाभारत, वेद, पुराण सारे चीज उसके अंतर्गत आएगा। अब जो बौद्ध लिटरेचर के अंतर्गत क्या क्या आएगा, उसकी जो दूसरा प्रकार है, तो इसके अंतर्गत बौद्ध लिटरेचर क्या है, तो बौद्ध लिटरेचर मीन्स जो बौद्ध धर्म से संबंधित हो, जो बुद्ध भगवान एंड जो बौद्ध रिलीजियस है, जो धर्म है उसके बारे में जानकारी देता हो, तो उस, उस टाइप्स के जितने भी लिटरेचर है, टेक्स्ट है, उसके हम इस कैटेगरी में, इस श्रेणी में हम रखते हैं, उसे हम बौद्ध लिटरेचर कहते हैं। जैसे आपको त्रिपिटक के आपने नाम सुना होगा, त्रिपिटक तीन जो लिटरेचर है उसके समूह है, ग्रुप है। पहला उसमें आता है सूत्र पिटक, दूसरा आता है विनय पिटक एंड तीसरा आता है अभिधम्म पिटक। तो ये तीनों पिटक को मिलाकर हम बोलते हैं त्रिपिटक बोलते हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं और कुछ किताबों के बारे में, टेक्स्ट के बारे में जो बौद्ध धर्म से संबंधित हो उसके बारे में जानते हैं। जैसे यहाँ आपको जातक कथाएं हो गए। जातक कथाएं बेसिकली क्या है, तो जातक कथाएं में आपको बुद्ध भगवान का जो पूर्व जन्म के जन्म जन्मांतर के बारे में इसमें डिटेल रूप से चर्चा किया गया है। और ये जो आपने हमने आपको बताया कि जो त्रिपिटक है, जो त्रिपिटक में आपको कोड ऑफ कंडक्ट जो बौद्ध भिक्षु होते हैं उनके क्या करना है क्या नहीं करना है इसके बारे में बताया गया है। इसके अलावा जो उनके उपदेशों को संग्रह किया गया है, उपदेशों को बताया गया है, इन सारे चीजों में आपको मिलेगा बुद्ध भगवान के। इसके अलावा नियम कानून बहुत सारे चीजें इसके बारे में चर्चा किया गया है। आपको बेसिकली जातक कथा में उनकी जो जीवन से के बारे में बताया गया है और इसके अलावा जो त्रिपिटक है उससे बौद्ध भगवान के जुड़े बहुत सारे उपदेशों के बारे में इसमें उल्लेखित किया गया है। अब नेक्स्ट चलते हैं और अंगुत्तर निकाय, ये भी एक महत्वपूर्ण क्या है, बौद्ध ग्रंथ है अंगुत्तर निकाय। इससे आपको महाजनपद काल के बारे में जानकारी मिलता है। यहाँ पर मैं एक और बताऊंगा कि महाजनपद काल के बारे में दो लिटरेचर से मुख्य रूप से जानकारी मिलती है। पहला है आपको भगवती सूत्र जो जैन धर्म का है और दूसरा है आपको अंगुत्तर निकाय। तो ये दोनों काफी इंपॉर्टेंट है किसके लिए, तो महाजनपद काल के बारे में जानने के लिए। क्या है आपको बौद्ध लिटरेचर के अंतर्गत ये सब आते हैं। इसके बाद आपको मिलिंद पन्हो आ गया, ये भी बौद्ध लिटरेचर है, इसके अंतर्गत आता है। इसके आपको क्या पढ़ने के बाद क्या जानकारी मिलेगा, तो इससे जो आप जानेंगे वो मिलिंद एक शासक प्राचीन काल में हुआ करते थे, ancient india में हुआ करते थे, उनके वार्ता को यहाँ पर कंपाइलेशंस किया गया है, जो संग्रह करके किताब का रूप दे दिया गया है। तो इसे मिलिंद पन्हो के बारे में आप जानेंगे। इसके अलावा मिलिंद पन्हो के शासक थे, उनके जो समकालीन और भी रीजनल शासक थे उनके बारे में भी आप जानने को मिलेगा। तो उस समय के इन दैट टाइम पीरियड सामाजिक condition, economical conditions and political conditions के बारे में भी आप इसके द्वारा जान सकते हैं। इसके अलावा आपको आर्य मंजूश्री मूलकल्प, ये भी क्या है, एक बौद्ध साहित्य, काफी इंपॉर्टेंट बौद्ध साहित्य है और इससे भी उस टाइम पीरियड के बारे में आपको बहुत कुछ जानकारी मिलेगा। इसके अलावा आपको उस समय के सामाजिक कंडीशंस के बारे में, विशेष तौर पर रिलीजियस कंडीशंस के बारे में आपको इसमें जानकारी मिलेगा। तो आप नेक्स्ट चलते हैं और जानते हैं जैन साहित्य के बारे में। तो यहाँ पर देख रहे हैं आप जैन लिटरेचर है। जैन लिटरेचर बेसिकली क्या है, तो जैन लिटरेचर वे सारी लिटरेचर है, वे सारी स्रोत है जो जैन धर्म से रिलेटेड हो और जो महावीर स्वामी है उनसे रिलेटेड हो। मैं आपको बता दूं कि इससे इसके अंतर्गत क्या क्या आता है, तो इसके अंतर्गत दो लिटरेचर मुख्य रूप से आती है। नया धम्म कहो, नया धम्म को एक लिटरेचर है जो बारह अंग है उसके अंतर्गत से लिया गया है। इससे आपको रिलीजियस स्टोरी का एक कंपाइलेशन है। इसके अलावा भगवती सूत्र, मैंने आपको बताया था भगवती सूत्र एंड अंगुत्तर निकाय से आपको सोलह महाजनपद जो काल थी उसके बारे में आपको उसकी लोकेशंस, उसकी पॉलिटिकल कंडीशंस के बारे में विशेष रूप से आपको डिटेली चर्चा इसमें किया गया। कौन कौन में, तो अंगुत्तर निकाय एंड भगवती सूत्र में किया गया है। तो ये आपको जैन लिटरेचर हो गया। बेसिकली जैन लिटरेचर के में आपको महावीर स्वामी है या फिर आपको जितने भी तीर्थंकर हुए हैं जैन धर्म में उन सब के बारे में आपको डिटेली चर्चा किया गया है।
और इसके अलावा और भी बहुत सारे चीजों पर इसमें चर्चा आप किया गया है। आप इस स्लाइड्स में क्या क्या आपने जाना, तो इस स्लाइड्स में आपने जाना बौद्ध लिटरेचर के बारे में एंड jain literature के बारे में। आप संक्षिप्त शब्दों में फिर से बताऊंगा, बौद्ध लिटरेचर वो है जो बौद्ध धर्म के बारे में जानकारी देता हो, साथ ही साथ उस, उस समय के समकालीन और भी चीजों के बारे में जानकारी देता हो। और jain literature वो है जो जैन धर्म से संबंधित बातों को हमें जानकारी देता है पढ़ने पर। तो ये हो गया इस स्लाइड्स में आपने इतना चीज जाना। अब नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं और कुछ जानते हैं। ये यहाँ पर इसका हिंदी वर्जन है, आप हिंदी वालों आप देख लीजिएगा, बौद्ध साहित्य एंड जैन साहित्य के बारे में यहाँ पर दिया गया है। अब नेक्स्ट चलते हैं। मैंने इसको literary source को तीन भागों में बांटा था। पहला आपको रिलीजियस एंड दूसरा नॉन रिलीजियस एंड तीसरा फॉरेन अकाउंट। तो रिलीजियस के बारे में मैंने आपको बहुत कुछ बता दिया, उसके प्रकार के बारे में बता दिया। अब हम सेकेंड चलेंगे और नॉन रिलीजियस के बारे में जानेंगे। तो आपने रिलीजियस के बारे में जान गया कि रिलीजियस की परिभाषा क्या है, उसके टाइप्स क्या है और उसके उप टाइप्स कितने हैं, इसके बारे में आप जान लिया। अब हम जानेंगे non religious literature क्या है। तो बेसिकली नॉन रिलीजियस वे सारे लिटरेचर को कहते हैं जो धर्म से संबंध नहीं रखता हो, या all those literatures which is not related from any religious, this types of literatures is called non religious literatures. तो इस टाइप के जितने भी लिटरेचर हैं, सोर्स हैं, जिससे हमको पढ़कर इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है, वे सारी क्या कहलाएंगे, नॉन रिलीजियस कैटेगरी के अंतर्गत आएंगे या नॉन रिलीजियस लिटरेचर या सोर्स कहलाएंगे। तो जैसे अर्थशास्त्र हो गया, अर्थशास्त्र के बारे में आप शायद जानते होंगे, एक कौटिल्य द्वारा लिखा गया। यहाँ पर मैं बता दूं कि कौटिल्य का एक दो नाम है, कौटिल्य का विष्णुगुप्त भी कहते हैं, कौटिल्य भी कहते हैं और चाणक्य भी कहते हैं। जो मगध साम्राज्य थी उस टाइम के पीरियड के बारे में आप इसको पढ़ने पर जानकारी मिलती है। अर्थशास्त्र एक क्या है, ये किसी धर्म से रिलेटेड नहीं है, इसलिए इसे हम नॉन गैर रिलीजियस कैटेगरी में इसे रखते हैं। इसके लेखक कहना कौटिल्य है। कौटिल्य कौन थे? ये विष्णुगुप्त थे, ये प्रधानमंत्री थे चंद्रगुप्त मौर्य के। इन्होंने ही चंद्रगुप्त मौर्य के साथ मिलकर मौर्य डायनेस्टी की स्थापना किया था। तो इसके पढ़कर और क्या-क्या आप जान सकते हैं। तो बेसिकली मैं आपको बता दूं कि अर्थशास्त्र पढ़ने के बाद आपको विशेष रूप से आपको इकोनॉमिकल कंडीशंस जान सकते हैं। इकोनॉमिकल कंडीशन में आपको रिवेन्यू सिस्टम वगैरह के बारे में इसमें चर्चा किया गया। इसके साथ ही साथ आपको सोशल कंडीशंस में जो कास्ट सिस्टम्स, अनटचेबिलिटी, अछूत एंड जो शूद्रों की क्या कंडीशन थी इन that time period, इस सब के बारे में आपको विस्तृत डिटेली चर्चा किया गया है अर्थशास्त्र में। इसके अलावा एक राजा, एक आदर्श राजा को किस टाइप से होना चाहिए, एक आदर्श प्रजा को किस टाइप से होना चाहिए, इन सब चीजों के बारे में आपको बताया गया। इसके साथ साथ इसमें कोड ऑफ कंडक्ट, राजा के कोड ऑफ कंडक्ट को लेकर भी बहुत सारे चीज आपको आचार संहिता के बारे में बताया गया है। तो ये आपको चाणक्य हो गए, ये आपको अर्थशास्त्र का राइटर हो गए, तो ये आपको नॉन रिलीजियस कैटेगरी के अंतर्गत आता है। और नेक्स्ट चलते हैं, सेकेंड हो गया नीति शास्त्र, जिसके लेखक हैं कामंदक। कामंदक इसके लेखक हैं और ये भी एक नॉन रिलीजियस कैटेगरी के अंतर्गत रखा जाता है। यह भी एक इंपॉर्टेंट लिटरेचर है जिससे हमें इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है, ancient india के बारे में जानकारी मिलती है। अब हम चलते हैं आप राजतरंगिणी। ये जो आपको क्रम बाई लिखा हुआ एक ऐतिहासिक लिटरेचर है, ग्रंथ है, सोर्स है, जिसका लेखक कल्हण है। किन चीजों का इसमें वर्णन किया गया है, तो बेसिकली इस, इन, इसको पढ़ने के बाद आप कश्मीर के जो राजनीतिक है, कश्मीर के जो इतिहास है, बेसिकली उस पर चर्चा किया गया है। साथ ही साथ जो समकालीन जो और भी राज्य थे, प्रांत थे, उसके शासकों और वहाँ की कंडीशंस के बारे में भी इसमें चर्चा किया गया है। ये काफी इंपॉर्टेंट लिटरेचर माना जाता है। इसके अलावा आपको कीर्ति कौमुदी है, जिसके लेखक क्या है, कौन है, सोमेश्वर है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट लिटरेचर है, as a non religious category के अंतर्गत इसे रखा जाता है। इसके अलावा मुद्रा राक्षस है। मुद्रा राक्षस बेसिकली एक प्ले है, ड्रामा है, जिसके लेखक जो है विशाखा दत्त है। इसके बारे में आपको प्राचीन काल के चीजों के बारे में इसमें विस्तृत रूप से चर्चा किया गया है। आपको इसमें सामाजिक कंडीशंस के बारे में आपको जानने को मिलेगा, आपको इकोनॉमिकल कंडीशंस के बारे में भी इसमें थोड़ी बहुत चर्चा है, प्रकाश डाला गया है। आपको ज्योग्राफिकल एंड जो पॉलिटिकल कंडीशंस के बारे में इसमें आपको चर्चा मिलेगा। इसके अलावा जो है अष्टाध्यायी है, अष्टाध्यायी जिसके लेखक कौन है, इसके जो लेखक है पाणिनि है। शुंग जो डायनेस्टी थी, शुंग डायनेस्टी, जिसके शासक हुआ करते थे पुष्यमित्र शुंग, इन्होंने ने जो मौर्य काल के जो अंतिम शासक था बृहद्रथ को मारकर शुंग डायनेस्टी की स्थापना किया था इन द मगध पाटलिपुत्र में। तो उन्हीं के बारे में इसमें आपको चर्चा किया गया। साथ ही साथ सोशल कंडीशंस के बारे में भी इसमें प्रकाश डाला गया है। अब नेक्स्ट चलते हैं, महाभाष्य है जिसके लेखक जो है पतंजलि है। ये क्या है, एक कमेंट्री है। कमेंट्री मतलब हिंदी में कहें तो टीका है। हम नेक्स्ट चलते हैं, आपको प्रबंध कोश, ये भी एक इंपॉर्टेंट प्राचीन ग्रंथ है जिसके लेखक हैं राजशेखर। और आगे चलते हैं, जैसे यहाँ पर harshcharita हो गया, harshcharita का जो लेखक है बाणभट्ट है। इसमें आपको बेसिकली काफी इंपॉर्टेंट इसे माना जाता है। harshcharita आपको मैं बताऊं कि जो हर्षवर्धन डायनेस्टी के जो महान राजा थे हर्षवर्धन, उन्हीं पर ये बेस है। उन्हीं के चरित्र मतलब बेसिकली होता है गुणगान करना, किसी भी, जैसे harshcharita मीन्स हर्ष जो राजा है उनके बारे में इसमें गुणगान किया गया है। और मैं आपको बता दूं ये जो बाणभट्ट है ये क्या आपको राजकीय कवि हैं, किनके, harshcharita के। हर्ष जो शासक है उसके राजकीय कवि कौन है, बाणभट्ट है। तो उन्हीं के प्रशंसा में खुश करने के लिए बाणभट्ट ने एक किताब लिखा जिसका नाम है harshcharita. तो इससे और क्या जान सकते हैं, तो इसका हर्ष के व्यक्तिगत चीजों के बारे में जान सकते हैं। इसके अलावा और भी चीजों रिलीजियस कंडीशंस के बारे में भी इसमें जान सकते हैं आप। अब नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पर है बुद्ध चरित, इसके जो लेखक है वह, वो अश्वघोष है। ये भी एक काफी इंपॉर्टेंट लिटरेचर है जिससे हम इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है।
इसके अलावा विक्रमांक देव चरित, ये चालुक्य जो डायनेस्टी के एक राजा हुआ करते थे जिनका नाम था सोमेश्वर, तो इन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि ली थी। उन्हीं का एक दरबारी कवि था विलहन, तो विलहन ने उनकी प्रशंसा में एक किताब लिखा जिसका नाम है विक्रमांक देव चरित्र। इससे क्या जानकारी मिलती है आपको पढ़ने पर, तो इससे आपको चालुक्य डायनेस्टी के जो विशेष तौर पर सोमेश्वर हैं उनके बारे में आप जानकारी मिलेगा। इसके अलावा उनके अचीवमेंट, सामाजिक कंडीशंस, उनके राज की जो आर्थिक कंडीशंस, इकोनॉमिकल कंडीशंस के बारे में, पॉलिटिकल कंडीशंस के बारे में भी आप जान, जान सकते हैं इसके द्वारा। हम नेक्स्ट चलते हैं। अब यहाँ पृथ्वीराज रासो, तो इसके जो लेखक हैं, इसके जो राइटर हैं वो है चंदवर दाई। चंदवर दाई बेसिकली आप जानते ही होंगे, चंदवर दाई एक महान कवि थे और ये दरबारी कवि थे। किसके थे? पृथ्वीराज चौहान के। इस जब इसको पढ़ने से आपको चौहान डायनेस्टी है उसके बारे में विशेष रूप से आपको चर्चा इसमें किया गया है, उसके बारे में जान सकते। तो पृथ्वीराज सारो से आपको इतिहास के बारे में बहुत कुछ जानने को मिलता है, तो ये भी एक काफी इंपॉर्टेंट टेक्स्ट है। इसकी जो लेखक है वो चंदवर दाई हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं। अब है रामचरित। रामचरित भी एक ऐतिहासिक लिटरेचर है जिसके जो लेखक हैं संध्याकर नंदी हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं। अब नेक्स्ट है उपाश्रय काव्य। उपाश्रय काव्य के जो लेखक है वो है हेमचंद। ये भी एक इंपॉर्टेंट लिटरेचर है, टेक्स्ट है ancient Indian history के बारे में। तो इन सब क्या है, तो इन सब जो लिटरेचर है वो आपको नॉन रिलीजियस जो सोर्स है उसके अंतर्गत आएंगे। इसे पढ़कर आप इतिहास के बारे में जानकारी इससे बहुत कुछ मिलती है। लेकिन ये जो आपको मैं बता दूं, इसकी जो विशेषता है वो किसी भी विशेष धर्म या व्यक्ति से, व्यक्ति नहीं बल्कि विशेष धर्म से रिलेटेड नहीं है, इसलिए इसे नॉन रिलीजियस जो कैटेगरी है उसमें रखते हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं और कुछ जानते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं प्रशस्ति एंड चरित। अब हम जानेंगे प्रशस्ति क्या है। जब कोई इंस्क्रिप्शन किसी राजा के प्रशंसा में लिखा गया हो तो उसे हम प्रशस्ति कहते हैं। जैसे आपको ऐहोल प्रशस्ति हो गया, आपको प्रयाग प्रशस्ति हो गया, देवपारा प्रशस्ति हो गया, ये सब क्या है, किसी न किसी राजा को लेकर, किसी न किसी राजा के गुणगानों को, अचीवमेंट को, प्रशंसा को किया गया है, इसीलिए हम इसे प्रशस्ति कहते हैं। जैसे प्रयाग प्रशस्ति हो गया, इसको समुद्रगुप्त ने लिखवाया है, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको समुद्रगुप्त के बारे में उसमें उसके प्रशंसा किया गया है, ठीक है। हरिसेन नामक एक कवि थे, उनके राजकवि, उन्होंने प्रयाग जो प्रशस्ति है उसको लिखवाया था। तो आप आसान शब्दों में ये समझे कि आपसे कोई पूछे कि प्रशस्ति क्या है, तो आप बताएंगे प्रशस्ति जब कोई राजा के प्रशंसा में कोई इंस्क्रिप्शंस को या अभिलेख लिखवाया जाता है तो उसे प्रशस्ति कहते हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं और कुछ जानते हैं। जैसे यहाँ पर आपको चरित हो गया, अब उसी के थोड़ी सी उसी टाइप्स का है। चरित मीन्स जब कोई राजा के प्रशंसा में कोई लेटर्स, कोई बुक्स या नॉवेल्स लिखाया जा, जाए तो उसे हम चरित कहते हैं। जैसे आपको harshcharita आपने पढ़ा था यहाँ पर, harshcharita, तो हर्ष के बारे में, हर्ष के चरित को, हर्ष की प्रशंसा किया गया। वाण भट्ट ने हर्ष को, प्रशंसा को, अचीवमेंट को बताया है, इसलिए harshcharita हम यहाँ पर लिखते हैं। तो आप जहां भी आपको चरित लिखा हो तो आप समझेंगे किसी राजा के, किसी एम्पेयर के जो गुणगान को बताया गया है, प्रशंसा किया गया है। और जब प्रस्ति देखेंगे तो आपको साफ समझेंगे, प्रस्ति मीन्स किसी राजा के प्रशंसा में कोई अभिलेख, कोई इंस्क्रिप्शंस लिखा गया है। तो इस स्लाइड्स में आपने क्या क्या जाना, तो इस स्लाइड्स में आपने जाना कि नॉन रिलीजियस जो लिटरेचर्स है, जो टाइप्स ऑफ लिटरेचर है वो क्या है, उसकी एग्जाम्पल के बारे में बहुत सारे हमने बताया। इसके अलावा आपको प्रस्ति के बारे में बताया और चरित के बारे में बताया। अब नेक्स्ट चलते हैं और कुछ जानते हैं। यहाँ पर इसका हिंदी वर्जन है, हिंदी वाले जो स्टूडेंट होंगे वो देख लीजिए, उनके ये काफी यूजफुल हो सकता है। अब नेक्स्ट चलते हैं और कुछ जानते हैं। जैसा कि स्लाइड्स पे आप देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा है फॉरेन अकाउंट्स। तो आप फॉरेन अकाउंट्स के बारे में हिंदी में कहें तो विदेशी यात्रा वृत्तांत के बारे में आप जानने वाले हैं। इसके पहले स्लाइड्स में आपको मैं बताया था किसके बारे में, तो नॉन रिलीजियस के बारे में। बेसिकली जो literary source था उसके तीन प्रकार मैंने बताया था आपको। जो पहला प्रकार था वो रिलीजियस था, धार्मिक था। दूसरा जो था नॉन धार्मिक था, गैर धार्मिक था। और जो तीसरा था वो फॉरेन अकाउंट्स था। तो दो के बारे में आपने पढ़ लिया, आप तीसरा के बारे में आप पढ़ेंगे कि फॉरेन अकाउंट्स क्या है। तो इसकी जो परिभाषा है, all these source are called foreign accounts which are written by foreign scholar and travellers. आसान शब्दों में कहें तो वे सारे लिटरेचर सोर्स फॉरेन अकाउंट्स के अंतर्गत विदेशी यात्रा वृत्तांत कहलाएंगे, जो किसी विदेशी स्कॉलर या बेसी विदेशी विद्वान एंड ट्रैवलर द्वारा लिखा गया हो। जैसे कि ancient india में, एंशिएंट पीरियड में बहुत सारे लोग विदेश के जो राजा थे वो हमारे यहाँ एम्बेसडर या राजदूत भेजा करते थे। तो वो जो राजदूत आता था या व्यापारी आते थे, वे यहाँ की चीजों को जानते थे, समझते थे, देखते थे। इसके आधार पर, अपने एक्सपीरियंस के आधार पर यहाँ की समाज के बारे में, सामाजिक कंडीशन, इकोनॉमिकल कंडीशन, राजनीतिक कंडीशंस के बारे में कुछ ना कुछ लिखते थे, लिख कर चले जाते थे। तो वे सारे लिखा हुआ जो चीजें हैं, वो सारे लिखा हुआ टेक्स्ट है, वो क्या कहलाएंगे, फॉरेन अकाउंट्स कहलाएंगे। I hope that कि आप अच्छे से समझ रहे होंगे कि फॉरेन अकाउंट्स क्या है। अब हम इसके सुविधा के अनुसार तीन भागों में इसे कैटेगरी में बांटते हैं। ऐसे कोई इसके प्रकार नहीं है, लेकिन इसको सुविधा के लिए पढ़ाने के लिए तीन भागों में हम इसे बांट सकते हैं। पहला अरबियन, दूसरा चाइनीज एंड तीसरा ग्रीक। मीन्स इसका मतलब ये हुआ कि जो तीन देशों से मुख्य रूप से यहाँ पर जो व्यापारी और जो ट्रैवलर थे, स्कॉलर थे, आया करते थे, तो उनके बारे में हम जानेंगे। पहला जो हम जानेंगे किसके बारे में, आपको ग्रीक के बारे में जानेंगे कि ग्रीक से कौन-कौन फॉरेन अकाउंट्स आए, यहाँ की चीजों को जाना समझा और क्या-क्या लिखे हैं, इसके बारे में हम जानने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं। तो यहाँ पर ग्रीक है, ग्रीक जो टाइप्स है, जो ग्रीक से पहले जो व्यक्ति थे आने वाले भारत में और भारत की चीजों के बारे में लिखने वाले, वो है हेरोडोटस। आप यहाँ पर ध्यान रखिए कि हेरोडोटस को फादर ऑफ हिस्ट्री भी कहा जाता है। इन्होंने एक किताब लिखा था हिस्टोरिका, जो भारत के बारे में लिखा था, भारत में के जो चीजें हैं उसके बारे में अच्छी से चर्चा किया था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभाग्यवश ये जो किताब है आज उपलब्ध नहीं है। लेकिन अलग जो राइटर्स हैं, अलग जो इतिहासकार हैं, हिस्टोरिका को पढ़कर जो उस टाइम में और भी बहुत सारे किताब लिखा था, वो वो किताब आज हमारे पास उपलब्ध है। उसके जरिए हम जानते हैं कि हिस्टोरिका नामक एक ऐसा किताब लिखा गया था जो काफी इंपॉर्टेंट था।
जो भारतीय समाज को, भारतीय दर्शन को, भारतीय मैथमेटिक्स को और भारतीय चीजों को बहुत अच्छा से दर्शाता है। तो ये थे आपको हेरोडोटस, जो इतिहास को बहुत अच्छे से क्रमवाई लिखने का प्रयास किया है। अब नेक्स्ट चलते हैं टेशियस। टेसियस ये भी एक यूनानी स्कॉलर थे, साथ ही साथ एक ज्योग्राफर भी थे। आपको मैं बता दूं कि आज क्या होता है कि आज किसी एक चीज में विशेषज्ञ चीजों को जानते हैं, जैसे कि आपका मैथ ऑनर्स है तो आप मैथ ही पढ़ेंगे सिर्फ, तो इसी तरह आप एक चीज में विशेषज्ञता प्राप्त करते हैं। लेकिन पहले के जमाना में क्या होता था, लोग मल्टी टैलेंटेड पर्सन हुआ करते थे। जैसे यहाँ पर हम टेसियस को क्या पढ़ते हैं, एज ए हम इतिहासकार पढ़ रहे हैं कि उन्होंने कुछ ना कुछ लिखा है भारतीय समाज के बारे में, भारतीय इतिहास के बारे में, इसलिए as a historian, as a इतिहासकार के रूप में हम टेसियस को पढ़ रहे हैं। लेकिन हम जब आप ज्योग्राफी पढ़ेंगे तो वहां पर टेसियस को आप एज ए ज्योग्राफर पढ़ेंगे, क्योंकि एक अच्छे ज्योग्राफर भी थे, ये मल्टी टैलेंटेड पर्सन थे, बहुत क्षेत्रों में इन्होंने काम किया है, बहुत, इनकी कंट्रीब्यूशंस बहुत सराहनीय है। तो यहाँ पर ये टेसियस हो गए जो भारत आए थे, भारत के चीजों के बारे में इन्होंने भी लिखा है। अब नेक्स्ट चलते हैं और कुछ जानते हैं। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट थे यात्री थे वो टॉलमी थे। टॉलमी थे, ये भी एक ज्योग्राफर थे और यहाँ पर लेकिन इनको हम एज ए हिस्टोरियन पढ़ने वाले हैं। ये भी भारतीय समाज के बारे में बहुत कुछ लिखा है, यहाँ की सामाजिक कंडीशंस, यहाँ की जो अनटैचबिलिटी थी, जो शूद्रों की कंडीशंस थी, व्यवस्था थी उनकी, और जो रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में, कोड ऑफ कंडक्ट के बारे में, और जो जाति एंड वंश सिस्टम थी भारतीय समाज में, उन सब के बारे में विस्तृत रूप से डिटेली इन्होंने चर्चा किया है। अब नेक्स्ट चलते हैं। अब यहाँ नियार्कस थे। बेसिकली नियार्कस ने भी बहुत सारे कुछ लिखा है भारतीय समाज, भारतीय दर्शन के बारे में। हम बता दें कि जो नियार्कस थे वो एक्चुअली सेनापति थे, कमांडर थे, किसके, अलेक्जेंडर सिकंदर के थे। लेकिन जब सिकंदर की मृत्यु हुई तो उनके साम्राज्य को बांट दिया गया कई सेनापतियों में, तो नियार्कस राजा बने। तो इन्होंने भारतीय समाज के बारे में देखा था, वो जब आए थे यहाँ पर आक्रमण करने तो उन्होंने चीजों को समझा था और भारतीय समाज के बारे में बहुत कुछ लिखा है। तो यहाँ पर इसीलिए हम नियार्कस को एज ए कमांडर नहीं बल्कि एज ए इतिहासकार के रूप में जानते हैं, क्योंकि इतिहास में इन्होंने बहुत कुछ कंट्रीब्यूट किया है। अब नेक्स्ट चलते हैं। अब है मेगास्थनीज। मेगास्थनीज को हम यहाँ पर एज ए इतिहासकार के रूप में पढ़ते हैं। इनकी एक किताब है इंडिका। बेसिकली इंडिका से आप जानते होंगे इंडिया जैसा लग रहा है नाम इसका, तो इंडिका से मतलब इंडिया के बारे में इस किताब को लिखा गया है और इसमें बेसिकली इंडियन समाज को बहुत अच्छे से आपको बताया गया है। ये जो स्पेशली अम्बेसडर थे, राजदूत थे, किसके, नियार्कस का राजदूत थे। जब नियार्कस राजा बना तो इसके बाद वो मगध साम्राज्य थी, चंद्रगुप्त के दरबार में जो ये मेगास्थनीज को अपने राजदूत बनाकर भेजा था और ताकि यहाँ के चीजों को जाने समझे और व्यापारिक संबंध एक स्थापित किया जा सके। तो जो मेगास्थनीज जब यहाँ पर आया तो यहाँ की समाज को जाना, समझा और चीजों को समझ कर यहाँ के ग्रंथों को पढ़ा और एनालाइज करा चीजों को। इसके बाद एक ग्रंथ लिखा जिसका नाम है, एक टेक्स्ट लिखा जिसका नाम है इंडिका। इंडिका बेसिकली जो यहाँ की दर्शन है, यहाँ की मैथमेटिक्स है, चीजों को काफी हद तक बताता है अच्छी ढंग से। तो ये भी एक यहाँ पर हम इन्हें कैसे पढ़ेंगे, एज ए यहाँ पर इतिहासकार के रूप में मेगास्थनीज को पढ़ते हैं। बेसिकली ये राजदूत थे, किसके, नियार्कस के थे। अब नेक्स्ट चलते हैं। अब यहाँ पर अरिस्टोबुलस, अरिस्टोबुलस अलेक्जेंडर, ये भी इन्होंने भी भारत, ये भी एक ग्रीक यात्री थे, ग्रीक हिस्टोरियन थे जिन्होंने भारत के बारे में बहुत कुछ लिखा है। तो यहाँ पर इन्हें भी हम एज ए हिस्टोरियन पढ़ते हैं। इनकी भी जो यात्रा वृत्तांत है काफी हमारे लिए, आप सबके लिए, आ, हमारे देश के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। अब हम नेक्स्ट चलते हैं और कुछ जानते हैं। जो पहला कैटेगरी था वो ग्रीक से आने वाले लोगों का था। अब हम दूसरा कैटेगरी है चाइना के लोग, चाइना से लोग क्या क्या आए हैं। तो बेसिकली जो चाइना से आने वाले जो यात्री थे वो बौद्ध भिक्षु थे अधिकांश। इसके बौद्ध भिक्षु थे जैसे आपको फाह्यान, फाह्यान बेसिकली जो गुप्त डायनेस्टी के एक राजा हुआ करते थे जिनका नाम था चंद्रगुप्त द्वितीय, उन्हीं के समकालीन थे, उन्हीं के शासनकाल में आए थे फाह्यान। फाह्यान जब आए तो इनके दरबार में कई वर्षों तक ठहरा इन्होंने। इसके अलावा जो आप भारतीय समाज को जाना, पहचाना, समझा और उन्होंने अपने एक्सपीरियंस को, अनुभव को लिखा, उनके वृतांत को हम एज ए सोर्स के रूप में काउंट करते हैं और इसी को हम फॉरेन अकाउंट्स के रूप में भी जानते हैं। तो फॉरेन अकाउंट्स बेसिकली जो फॉरेन अकाउंट्स में फाह्यान का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूट है। अब नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ पर हेनसांग, हेनसांग जो थे वो हर्षवर्धन को मैं बताया था आपको पिछले स्लाइड्स में कि हर्षवर्धन के शासनकाल में हेनसांग आए थे और ये एज ए स्टूडेंट के रूप में आए थे। इन्होंने जो नालंदा विश्वविद्यालय है बिहार का, जो नालंदा, वहाँ कई वर्षों तक इन्होंने अध्ययन किया, स्टडी किया। इसके बाद इन्होंने कई किताबों को लिखा। इनकी जो कंट्रीब्यूशन बेसिकली काफी सराहनीय है भारतीय समाज और भारतीय इतिहास को लेकर, इसीलिए इनके जो वृतांत को हम एज ए फॉरेन अकाउंट्स के रूप में पढ़ते हैं। हम नेक्स्ट है इत सिंह। इत सिंह भी एक मॉक्स थे, बौद्ध भिक्षु थे जो भारत आए थे और भारत के बारे में बहुत कुछ इन्होंने भी लिखा है। अब है लवीली। लवीली भी एक क्या थे, एक चीनी यात्री थे, चीनी ट्रैवलर थे जो भारत के में आए थे और भारत के बारे में बहुत कुछ लिखा है। इसके अलावा सुंगपन, सुंगपन भी एक बौद्ध भिक्षु थे जो चाइना से आए थे और भारत में रहकर भारत के चीजों को जाना, समझा और इसके बारे में उन्होंने भी बहुत कुछ लिखे हैं। इसके अलावा मतवालिन है, तो इन्होंने भी बहुत कुछ लिखा है भारत के बारे में, भारत के सोसाइटी के बारे में, भारत के मैथमेटिक्स और भारत के जो एजुकेशन सिस्टम्स के, क्योंकि in that time period Bharat education क्षेत्र में हब माना जाता था। तो अब तक हमने दो जाना, चाइना से आने वाले यात्रियों के बारे में जाना और इसके अलावा आपको ग्रीक से आने वाले यात्रियों के बारे में जाना। अब हम जानेंगे अरब से आने वाले यात्रियों के बारे में जानेंगे। तो अरब से आने वाले यात्रियों में अल-बेरूनी है, इन्होंने एक किताब लिखा है जिसका नाम है तहकीक ए हिंद। नोट डाउन कर लीजिए, काफी मल्टीपल एग्जाम में पूछा जा चुका है, तहकीक ए हिंद।
इनकी जो बुक है, इसके द्वारा आप इतिहास की एक बहुत अनोखी और एक बहुत इंपॉर्टेंट बुक है तहकीक हिंद। इससे आप भारतीय समाज के भारतीय अंधविश्वास, जाति, कास्ट सिस्टम, इन सब के बारे में, वर्ण सिस्टम, शूद्रों को क्या स्थिति थी समाज में इन दैट टाइम पीरियड, सबके बारे में विस्तृत रूप से डिटेली इसमें चर्चा किया गया। अल-बरूनी ने अपने किताब तहकीक हिंद में किया है। इन्होंने कब आए थे ये? तो ये बेसिकली जब गौरी ने आक्रमण किया था भारत पर, तो गौरी के साथ ही आए थे, क्योंकि जो अरब वाले थे वो अपने इतिहासकार के बहुत शौकीन थे, आपके साथ अपने साथ हमेशा विद्वान और इतिहासकार लेकर चल, चला करते थे और अपने इतिहास को लिखवाया करते थे वो। तो उसी जो काल में पीरियड में अल-बरूनी आए थे और यहाँ के चीज़ों को बहुत अच्छी ढंग से लिखा है, यहाँ के समाज के बारे में लिखा है, जो एक आपको फॉरेन अकाउंट्स सोर्स के रूप में काउंट किया जाता है। हम नेक्स्ट है अल मसूदी है नेक्स्ट। अल मसूदी भी एक अरब यात्री थे जो भारत में आए थे और इन्होंने भी भारतीय समाज के बारे में बहुत कुछ उन्होंने भी लिखा है। अब है नेक्स्ट है सुलेमान। बेसिकली सुलेमान जो पाल डायनेस्टी के समय काल में आए थे, इन्होंने पाल डायनेस्टी बंगाल वाले, और इसके अलावा जो सुलेमान थे उन्होंने इतिहास के बारे में बहुत कुछ लिखा है। तो इनके जो यात्रा वृत्तांत है काफी इंपॉर्टेंट है एज ए हिस्ट्री सोर्स के रूप में। अब हम नेक्स्ट चलते हैं। इसके साथ ही आप एक बात को और आपको ध्यान देना है कि जो हेरोडोटस थे, हेरोडोटस के समय में एक और व्यक्ति भारत में आया था और भारतीय समाज को जाना पहचाना समझा था और बहुत कुछ लिखा था यात्रा वृत्तांत। उनका नाम था लिबी। लिबी बेसिकली ग्रीक से नहीं थे, ये रोम से थे, लेकिन किसके समकालीन थे? ये थे आपको हेरोडोटस के समकालीन थे लिबी। इन्होंने भी भारत में भ्रमण किया था, विजिट किया था और भारतीय समाज को जाना पहचाना और भारतीय इतिहास को एक नया दिशा दिया था। तो इस स्लाइड्स में आपने क्या-क्या जाना, तो इस स्लाइड्स में आपने फॉरेन अकाउंट्स के बारे में जाना, जिसको हम तीन पार्ट्स में बांटकर पढ़ा। पहला जो पार्ट था ग्रीक, ग्रीक से आने वाले व्यक्तियों के यात्रा वृत्तांत के बारे में जाना, और दूसरा जो टाइप था चीन से आने वाले व्यक्तियों के यात्रा वृत्तांत के बारे में जाना, और तीसरा था अरब से आने वाले व्यक्तियों के यात्रा वृत्तांत के बारे में आपने जाना। तो इस स्लाइड्स में इतना कुछ आपने जाना। अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड्स में और कुछ जानते हैं। तो यहाँ पर हिंदी वालों के लिए यहाँ पर दिया गया, हिंदी वाले देख ले ताकि वो उनके लिए काफी सुविधा होगी। अब नेक्स्ट चलते हैं और कुछ जानते हैं। तो यहाँ पर खत्म हो गया। तो थैंक्स फॉर वाचिंग, धन्यवाद। इस वीडियो में आपने जाना literary source के बारे में, इसके पिछले वीडियो में आपने जाना था आर्कियोलॉजिकल सोर्स के बारे में। जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें आप जानेंगे फॉरेन अकाउंट्स के बारे में, अच्छी से हम चर्चा करेंगे। तो थैंक्स फॉर वाचिंग, धन्यवाद।
Fearless.